हे गाइस दोस्तों, आज हमारे पास है माओनो की तरफ से आने वाला एक बेहतरीन कंडेंसर वाला माइक्रोफोन जिसका नाम है Maono PD 200X। Basically ये एक डायनामिक माइक्रोफोन है और इसका इस्तेमाल हाई क्वालिटी ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए किया जाता है। चाहे आप Podcast कर रहे हो या फिर आप स्क्रीन या डेस्कटॉप रिकॉर्डिंग कर रहे हो, Voice Over करते हो, Gaming या फिर लाइव स्ट्रीमिंग करते हो, ये one of the best product है। इसमें connectivity दो दिया गया है। सबसे पहले आप यूएसबी से डायरेक्टली अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या स्मार्टफोन से रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे माओनो का ही एक caster इस्तेमाल करूंगा इसका XLR connectivity और क्वालिटी को दिखाने के लिए। सबसे पहले इस dynamic microphone को किस तरीके से आप यूएसबी से डायरेक्टली कंप्यूटर में इस्तेमाल करेंगे और Voice Over करेंगे या Podcast करेंगे, ये आपको दिखाएंगे। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे XLR से connectivity और उसका भी ऑडियो क्वालिटी। दोस्तों शुरुआत करते हैं इन दोनों की अनबॉक्सिंग के साथ। सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं इस माइक को, उसके बाद हम इस caster को।
तो गाइज़ ये है Maono PD200X का बॉक्स पैक। यहाँ पे सबसे पहले आपको कुछ मैनुअल्स मिलेंगे। मैनुअल्स की ज़रूरत नहीं, मैं आपको सब बता रहा हूँ। सबसे पहले ये आपको मिलता है मेन केबल इसका, जो कि माइक से कंप्यूटर में या फिर मोबाइल में जहाँ भी लगाना चाहते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे कमाल का चीज़ आपको मिल रहा है, टाइप सी है ये, और ये तो आपको माइक में लगेगा, लेकिन ये दूसरा साइड जो है ना, आपके पास ए और सी दोनों में से आप स्प्लिट कर सकते हैं, कन्वर्टर है यहाँ पे। तो जैसा आपके कंप्यूटर में या मोबाइल में लगाना वो लगा सकते हैं। ये जो है आपको होल्ड करने के लिए दिखाया जाएगा कि कैसे आपको वहाँ पे माउंट करना है। और ये आपका मेन माइक्रोफोन है, ये देखिए काफ़ी बेहतरीन और बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया है। यहाँ पे आपको XLR connectivity के लिए जैक दिया गया है और यहाँ पे आप रियल टाइम मॉनिटरिंग के लिए आप headphone वगैरह भी लगा सकते हैं। ये जो है यहाँ पे आप लाइट्स को आप प्रोग्रामेबल है और इसे आप चेंज कर सकते हैं बार बार। टाइप सी है, आप लगा सकते हैं वहाँ पे, और ये आपको इससे कस के दिखाएंगे आपको किस तरीके से कसा जाता है। तो चलिए आपको और चीज़ें दिखाएं इसमें क्या क्या और दिया गया है। यहाँ पे ब्रांडिंग दी गई है माओनो की, और ये जो देख रहे हैं ना यहाँ पे आप इससे आप volume वगैरह गेन दे सकते हैं। यहाँ पे प्रेस करेंगे तो आप म्यूट भी कर सकते हैं यहाँ पे वन क्लिक में। ये देखिए इसमें आपको इस टाइप का शॉटगन टाइप का दिया गया, फ्रंट से रिकॉर्डिंग होती है। अगर आप फ्रंट से बोलेंगे तो सबसे बेस्ट और हाईएस्ट ऑडियो रिकॉर्ड, इधर साइड में थोड़ा दिक्कत होता है, उतना नहीं है। और ये है आपका प्रोग्रामेबल लाइट जो कि बेहतर फील देगा आपको। तो गाइज ये है Maono Caster C2 NEO, एक podcasting console. यहाँ पे कुछ आपको मैनुअल्स मिल रहे हैं, आपको इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं बता रहा हूँ क्या क्या, बहुत सिंपल है इसका यूसेज। और यहाँ पे आपको सबसे पहला मिलता है अक्स केबल, इसका इस्तेमाल करके आप DSLR से भी कनेक्ट कर सकते हैं। ये जो है आपका टाइप सी दिया गया है, और इसके बाद ये आपको मिल रहा है मेन Podcast का कंसोल, और ये मिक्सर भी कह सकते हैं, इसमें लोगो ब्रांडिंग है। यहाँ पे आप देखिए यूएसबी और स्ट्रीम का आउटपुट यहाँ पे मिनिमम मैक्सिमम कर सकते हैं इससे, और यहाँ पे volume को आप बढ़ा घटा सकते हैं, यहाँ पे आप फ़ोन्स को volume बढ़ा सकते हैं, और इसके बाद यहाँ पे आउटपुट वगैरह इंडिकेट करेंगे। यहाँ पे आप अक्स के को बढ़ा सकते हैं, गेन को बढ़ा घटा सकते हैं यहाँ से। तो ये सारे ऑप्शंस दिए गए हैं और यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे यहाँ पे फैंटम पावर वगैरह भी दिया गया है इसमें। और इन बटन्स को मैं आपको थोड़ा विस्तार से दिखाता हूँ कि क्या क्या है, लेकिन उससे पहले आप देख लीजिए यहाँ पे पावर बटन है और उसके बाद यहाँ पे पावर सप्लाई कर सकते हैं, चार्जेबल है, चार्ज होता है, फ़ोन लैपटॉप को कनेक्ट कर सकते हैं, स्ट्रीम आउट, headphone, ऑक्स, और यहाँ पे आपको XLR mic लगाना होता है।
अब चलिए शुरुआत करते हैं इसकी वॉइस क्वालिटी टेस्ट को। अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो हमारे इस माइक्रोफोन से सुन रहे हैं, लेकिन अब अगला जो आवाज़ सुनेंगे वो इससे सुनेंगे।
और अब जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये Maono के PD 200X का है। बेसिकली ये एक dynamic microphone है। खासियत ये होती है dynamic microphone की कि अगर कोई एक्सटर्नल बाहरी आवाज़ जो है अगर कहीं भी होता है तो वो उसे इग्नोर कर देता है, आपको रेक्टिफाई करने की ज़रूरत नहीं होती है। ये देखिए RGB भी आपका जल रहा है। यहाँ पे जो हम आवाज़ बोल रहे हैं ये अगर हम साइड से बोलेंगे तो थोड़ा सा आपको कम जाएगा, क्योंकि बेसिकली ये गन टाइप का होता है ना, वो टाइप वाला माइक्रोफोन है। और फ्रंट से आप अगर Podcast कर रहे हैं या Voice Over कर रहे हैं या फिर लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं तो ये मोड बेस्ट है आपकी आवाज़ को रिकॉर्ड करने के लिए। अगर आप साइड से जाएंगे तो थोड़ा कम रहेगा, तो किधर से भी साइड से जाएंगे तो कम रहेगा, right, but this is the best way. अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया कि आप इसे म्यूट भी कर सकते हैं। देखिए मैं म्यूट करता हूँ, अनम्यूट भी आप कर सकते हैं। और यहाँ पे आप गेन्स को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। ये देखिए आप इससे डिफ्रेंशिएट कर पा रहे होंगे। साथ साथ आप monitor भी कर सकते हैं आवाज़ को अपने हेडफोन्स के साथ, अगर आपके पास headphone है तो।
तो यहाँ पे देखिए आपको स्टैंडर्ड और एडवांस दो ऑप्शन मिलते हैं। स्टैंडर्ड में आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, म्यूट कर सकते हैं, गेन को बढ़ा सकते हैं, headphone के volume को monitor कर सकते हैं यहाँ से देखिए बढ़ा घटा के, और टोन को डीप, न्यूट्रल और आप कैसा रखना चाहते हैं वो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। RGB को ऑफ ऑन, फ्लैशिंग, कलर यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एडवांस में और भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो इस हिसाब से आपके पास और भी चीज़ें हैं करने के लिए जो कि आप एडवांस में कर सकते हैं दोस्तों।
और इस तरीके से आप Maono का बेहतरीन इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे अब हम इसको XLR से कनेक्ट करेंगे connectivity के साथ, और ये जो आपके पास caster है उसका इस्तेमाल करके हम इसमें दिए गए कुछ फंक्शंस को आपको दिखाते हैं। ओके गाइस, तो अब आप देख सकते हैं कि हमने इस Maono के माइक्रोफोन से XLR connectivity कर दिया है और इसका जो ये है वो इस caster में आ गया है। हमको शुरुआत करने के लिए इस caster को पावर ऑन करना पड़ेगा। पावर ऑन करने के लिए यहाँ पे एक बटन दिया गया, ये चार्जेबल है, आप इसे थोड़ी देर चार्ज कर देंगे तो ये ऑन हो जाएगा। टैप करने पे ये आपका ऑन हो जाता है। देखिए ऑन हो गया और आपको यहाँ पे लाइट्स आपको दिखेंगे ग्लो होते हुए जब ये ऑन हो जाएगा। तो अब फिलहाल इसे हम आपको ऑपरेट करके दिखाते हैं कैसे ये ऑपरेट होता है और क्या इसका मतलब होता है। जब भी आप XLR connectivity करेंगे तो यहाँ पे ये लाइट्स XLR में नहीं जलेंगे, इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा। और यहाँ से म्यूट वगैरह भी नहीं, जो कुछ भी कंट्रोल्स होंगे वो सारे यहीं से होंगे। यहाँ पे आप चाहें तो DSLR से भी कनेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्टली अक्स यहाँ पे लगा के अक्स का है वहाँ से आप कनेक्ट कर देंगे DSLR को, या फिर यहाँ पे headphone वाला है उससे कनेक्ट कर सकते हैं, स्ट्रीमिंग आउटपुट उसे भी कनेक्ट कर DSLR से आप कनेक्ट करके आप
आवाज़ को रिकॉर्ड कर सकते हैं डायरेक्टली फ्रॉम डीएसएलआर। फिलहाल मैं यहाँ पे मॉनिटर भी करूँगा अपने आवाज़ को कि किस तरीके से ये आवाज़ कर रहा है, और आपको अब हम दिखाते हैं इसके सारे फंक्शंस को। तो यहाँ पे आपको इस साइड आप देखेंगे तो इधर कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं। यहाँ पे मोबाइल फ़ोन आपको कनेक्ट करना है तो मोबाइल फ़ोन connectivity के लिए यहाँ पे जैक दिया गया है। मोबाइल या लैपटॉप में अपने वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हैं, वहाँ पे आप रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो ये आप इस्तेमाल करना होगा आपको। बाकी डीएसएलआर के लिए आपको इस्तेमाल करना होगा। और फाइनली यहाँ पे बहुत सारे जो इंटरफेसेस हैं उसमें से आपको बताता हूँ। ये गेन का है एडजस्टमेंट, इससे आप गेन एडजस्ट करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको अक्स के आवाज़ को बढ़ाने घटाने के लिए यहाँ पे दिया गया है। यहाँ से आप जो है volume को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं इस जैक से, ये देखिए। और यहाँ पे फैंटम पावर 48 वोल्ट दिया गया है, जिसका इस्तेमाल करके आप इसको और ज़्यादा फैंटम पावर दे सकते हैं। ब्लूटूथ है, ब्लूटूथ भी connectivity कर सकते हैं। और यहाँ पे रिवर्स प्रीसेट्स है, साइड चेन है, डायरेक्ट मॉनिटरिंग के लिए आप ऑन ऑफ कर सकते हैं इसे, पिच आप रीसेट कर सकते हैं, प्रीसेट कर सकते हैं, मेल फीमेल और रोबोट वगैरह आवाज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे नॉइज़ रिडक्शन का ऑप्शन दिया गया है, नॉइज़ रिड्यूस कर सकते हैं। उसके बाद और अलग अलग जो बटन दिए जिससे आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, और फ़ोन को आप यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस हैं दोस्तों, और हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसकी क्वालिटी अच्छी लगी होगी। क्वालिटी अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। दोस्तों इस माइक्रोफोन की कीमत जो है लगभग चार हज़ार रुपये है। अमेजन से आप चेकआउट कर सकते हैं, मैं नीचे लिंक दे रहा हूँ। और साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ये अगर आप यूएसबी से कनेक्ट करना है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है इस caster को लेने के लिए, आप सिर्फ ये माइक ले लीजिए और आपका काम बन जाएगा दोस्तों। तो आप इसका इस्तेमाल करके आप किसी भी लैपटॉप से यूएसबी connectivity के थ्रू, आपके पास चाहे सी टाइप हो या टाइप ए हो, दोनों से आप यूएसबी से कनेक्ट करके आप इसका मज़ा ले सकते हैं दोस्तों। और अगर आप डीएसएलआर से कनेक्ट करना चाहते हैं, अपने वॉइस को और अल्ट्रा इम्प्रूव करना चाहते हैं और कुछ उसमें देना चाहते हैं, तो आपको ये Maono का caster लेना पड़ेगा दोस्तों। फिलहाल इसका भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया। हम आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और ये अगर आपको पसंद आता है नीचे से चेकआउट कर लीजिए। वीडियो के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.